नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel AG मस्ती में। दोस्तों, आज मैं कुछ जानकारी देने वाला हूं आपको फर्टिलाइज़र के बारे में, जो बहुत ही महत्वपूर्ण है और एग्जाम में इसकी दृष्टि से कोई ना कोई सवाल पूछ दिया जाता है। और किस फर्टिलाइज़र में कौन सी कितनी नाइट्रोजन, कितनी फास्फोरस, कितनी पोटास, इससे संबंधित भी कभी-कभी क्वेश्चन आ जाता है। तो दोस्तों, जानते हैं आज उसके बारे में। तो दोस्तों, वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन को भी दबा लें, जिससे आने वाला हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो दोस्तों, आइए शुरू करते हैं आज की नई जानकारी देखते हैं। तो सबसे पहले प्रोडक्ट कौन सा है, उसके बाद नाइट्रोजन उसमें कितनी है, फास्फोरस कितनी है, पोटास कितनी मात्रा में है, इन सभी के बारे में आज मैं आपको बताने वाला हूं। तो सबसे पहले बात की जाए एफ वाई एम, जिसको गांव में घूरे की पास बोलते हैं, जिसको गांव में गोबर की पास बोलते हैं। तो दोस्तों, गोबर की पास बहुत ही ज़्यादा मात्रा में उपयोग की जाने वाली खाद होती है, क्योंकि फार्मर के घर ही पे ये उत्पन्न हो जाती है। तो दोस्तों, जान लेते हैं उसमें नाइट्रोजन की मात्रा 0.5% होती है, फास्फोरस की मात्रा 0.2% होती है, पोटाश की मात्रा 0.5% होती है। तो दोस्तों, नाइट्रोजन और पोटाश की मात्रा एफ वाई एम में बराबर बराबर होती है, जबकि फास्फोरस की मात्रा 0.2% होती है, जो आसानी से उपलब्ध हो जाती है। गांव घरों में जानवर का पालन करते हैं, इसलिए उससे गोबर की उत्पत्ति होती है और वो जाके खेतों में डालते हैं, जिससे हमारा ये पोषक तत्व खेत में आते आवश्यक रूप से पहुंच जाते हैं। तो सबसे पहले जानते हैं एफ वाई एम का फुल फॉर्म क्या होता है। तो आपको एफ वाई एम का फुल फॉर्म की अगर बात की जाए तो इसको फुल फॉर्म कहते हैं फार्म यार्म मैन्योर, यम से मैन्योर। तो इस प्रकार से फार्म यार्म मैन्योर। तो उसके बाद अगला आता है टाउन कंपोस्ट, जो गांव टाउन जो शहरों में कचरा इकट्ठा इकट्ठा होता है, अगर उस कचरे की बात की जाए तो उसमें डेढ़ परसेंट नाइट्रोजन होती है, zero point four percent phosphorus होती है, zero point one sorry one point four percent potash होती है। तो दोस्तों, जो टाउन में कचरा इकट्ठा होता है, कंपोस्ट उसको बोलते हैं, उसमें सबसे ज़्यादा नाइट्रोजन की मात्रा, उसके बाद पोटाश की मात्रा, उसके बाद में फास्फोरस की मात्रा आती है। तो दोस्तों, अगला पॉइंट आता है वर्मी कंपोस्ट। दोस्तों, जो केचुए के द्वारा उत्पन्न की जाती है खाद, केचुए की उत्पन्न की गई खाद में नाइट्रोजन की मात्रा थ्री परसेंट होती है, फास्फोरस की मात्रा वन परसेंट होती है और पोटाश की मात्रा डेढ़ परसेंट होती है। दोस्तों, इसलिए केचुए की पोस्ट को कंपोस्ट को बहुत ही अच्छा माना गया है।
उसके बाद नाइट सॉइल जो आप लैट्रिन कर लाते हो उसको नाइट सॉइल बोलते हैं। दोस्तों ये जानकारी आपको शायद ना पता हो, नाइट सॉइल उसी को बोलते हैं जो आप लैट्रिन करके आते हो। तो लैट्रिन का कंपोजिशन समझ लीजिए एक बार कि लैट्रिन का कंपोजिशन में लैट्रिन में नाइट्रोजन कितनी परसेंट होती है, 5.5 परसेंट नाइट्रोजन होती है, चार परसेंट फास्फोरस होती है, दो परसेंट पोटास होती है। दोस्तों नाइट सॉइल में नाइट्रोजन की मात्रा अधिकतम होती है, जिसके कारण से ये बहुत ही उपयोगी होती है और बड़े-बड़े शहरों में इसका खेतों में यूज किया जाता है। और उसके बाद आता है ग्राउंड नट केक, जो कि मूंगफली की खली होती है, उसमें नाइट्रोजन की मात्रा सेवन पॉइंट थ्री परसेंट होती है, फास्फोरस डेढ़ परसेंट होती है, पोटास वन पॉइंट थ्री परसेंट होती है। उसके बाद सैफ्लावर केक होती है, जो कुसुम होता है डिकोर्टिकेटेड, जो कुसुम का खली होती है, कुसुम की खली में नाइट्रोजन की मात्रा सेवन पॉइंट नाइन परसेंट होती है, two point two percent phosphorus होती है, नाइट्रो पोटास की मात्रा वन पॉइंट नाइन परसेंट होती है। तो दोस्तों सबसे ज़्यादा कुसुम की खली में नाइट्रोजन की मात्रा पाई जाती है। तो इन सभी का कंपोजिशन हमने देखा। उसके बाद देखते हैं फर्टिलाइज़र क्या होता है, उर्वरक। Fertilizer are generally inorganic, fertilizer are generally inorganic in origin and they supply one या more essential plant nutrition in large proportion. इसका मतलब ये है उर्वरक वो चीज़ होती है जो इनऑर्गेनिक तरीके से तैयार किया जाता है और एक या एक से अधिक पोषक तत्व इसमें पाए जाते हैं। तो इसलिए इसका जो लार्ज स्तर, बड़े स्तर पे इसका प्रोडक्शन किया जाता है या ये बनाए जाते हैं फर्टिलाइज़र। तो फर्टिलाइज़र के बारे में देखते हैं इसका क्लासिफिकेशन क्या होता है, कितने प्रकार के होते हैं ये। तो इसके बाद आता है स्ट्राइट फर्टिलाइज़र, जो सीधे बोए जाते हैं, तो उसके बारे में जानते हैं एक पॉइंट कि फर्टिलाइज़र विद सप्लाई वन या one one major plant nutrition, for example urea. दोस्तों यूरिया एक ऐसा फर्टिलाइज़र है जो एक जगह से दूसरे जगह पे नाइट्रोजन को इधर से उधर करता है या उसमें पड़ी मात्रा नाइट्रोजन की इधर से उधर हो जाती है, जो सीधा खेत में इस्तेमाल किया जाता है। उसके बाद आता है कम्प्लेक्स फर्टिलाइज़र। इसमें क्या होता है, मिश्रित, इसमें होता है fertilizer with supply two more than two या more of the primary nutrition. इसमें क्या होता है कि दोस्तों दो से अधिक इसमें मात्रा होती है, दो या दो से अधिक मात्रा होती है। जो कम्प्लेक्स फर्टिलाइज़र होता है, मिक्स फर्टिलाइज़र होता है, इसमें दो या दो से अधिक पोषक तत्व की मात्रा होती है। तो इसमें डीएपी का एग्जाम्पल दिया गया है। तो डीएपी में आपको बता दें नाइट्रोजन की मात्रा अट्ठारह परसेंट होती है, जबकि फास्फोरस की मात्रा छियालीस परसेंट पाई जाती है। तो छियालीस परसेंट नाइट्रोजन की मात्रा आप, आपको पता होगा। डीएपी का फुल फॉर्म क्या होता है? Di ammonium di ammonium phosphate होता है, जिसमें फास्फोरस की मात्रा होती है फोर्टी सिक्स परसेंट। और अगर नाइट्रोजन की बात की जाए तो इसमें अट्ठारह परसेंट की नाइट्रोजन पाई जाती है। तो इस प्रकार से अगला जो अगला आता है मिक्स फर्टिलाइज़र, इसका, इसके बारे में जानते हैं। All the product made by mixing two या more than fertiliser, more fertiliser. इसमें भी ये बताया गया है मिक्स फर्टिलाइज़र में इसमें कई पोषक तत्वों को मिला करके ये तैयार किया जाता है और इसमें दो से अधिक पोषक तत्व पाए जाते हैं। उसमें से एग्जाम्पल दिया गया है नाइट्रोजन एनपीके, उसका जो उदाहरण है वो है एनपीके। दोस्तों ये डीएपी का एक प्रारूप होता है, अपरूप होता है। इसमें नाइट्रोजन की मात्रा, फास्फोरस की मात्रा और पोटाश की मात्रा, तीनों की मात्रा अलग-अलग मात्रा में पाई जाती है। तो इसलिए डीएपी को छोड़ करके एनपीके आप डालेंगे तो खेत में आपको तीनों मात्रा बराबर बराबर मात्रा में या कम ज़्यादा मात्रा में तीनों चीज़ें पहुंच जाती हैं। उसके बाद आता है दोस्तों कम्प्लेक्स फर्टिलाइज़र, कंप्लीट फर्टिलाइज़र, जो पूरा पूरी तरीके से पूर्ण उर्वरक होता है। उसकी अगर बात की जाए तो कंप्लीट फर्टिलाइज़र में fertilizer having all three primary majors nutrition, for example NPK. दोस्तों ये क्या होता है कि ये कंप्लीट फर्टिलाइज़र होता है, इसमें दोनों तीन, तीन पोषक तत्व पाए जाते हैं, उसमें बराबर बराबर मात्रा में तैयार किया जाता है। जैसे आप एन पी के उन्नीस उन्नीस की अगर बात की जाए तो उसमें क्या होता है कि नाइट्रोजन भी उन्नीस परसेंट होता है और फास्फोरस भी उन्नीस परसेंट होता है और पोटास भी उन्नीस परसेंट की मात्रा पाई जाती है। तो इस प्रकार से जो कंप्लीट फर्टिलाइज़र होता है वो उन्नीस उन्नीस परसेंट की मात्रा पाई जाती है। उसके बाद आता है low analysis fertilizer having less than पच्चीस percent of the primary nutrition, for example S S P single super phosphate. तो इसमें क्या होता है, जो लो एनालिसिस मतलब संरक्षित होता है छोटे स्तर पे, लो लेवल पे जो फर्टिलाइज़र को तैयार किया जाता है उसमें लेस देन पच्चीस परसेंट से मात्रा कम रखी जाती है। उसमें शामिल किया गया है S S P single super phosphate में सल्फर की शायद सिंगल सुपर फास्फेट में फास्फोरस की मात्रा जो होती है वो सोलह परसेंट पाई जाती है। तो इसमें दोस्तों एस एस पी में ये होता है कि मोर देन पच्चीस परसेंट, पच्चीस परसेंट से पोषक तत्व की मात्रा अधिक नहीं होती है। इस प्रकार से जो हाई एनालिसिस फर्टिलाइज़र होता है इसमें क्या होता है, मोर देन पच्चीस परसेंट से ज़्यादा होता है, जो टोटल इसका होता है वो पच्चीस परसेंट से पोषक तत्व की मात्रा ज़्यादा होती है, तो उसको बोलते हैं हाई एनालिसिस फर्टिलाइज़र।
तो इसमें यूरिया को शामिल किया गया है। अब आपको बता दें यूरिया में नाइट्रोजन की मात्रा 46 परसेंट होती है, तो यूरिया को इसीलिए इसमें शामिल किया गया है क्योंकि प्राइमरी जो न्यूट्रिशन होता है वो नाइट्रोजन होता है और ये हाई एनालिसिस फर्टिलाइज़र के अंतर्गत आती है। तो दोस्तों आज का फर्टिलाइज़र चैप्टर हमारा कैसा लगा एक बार कमेंट शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे आने वाला हर वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। आज की जानकारी के लिए बस इतना ही। मिलते हैं दोस्तों कल किसी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।